ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं पंद्रह सितंबर की ईश्वर वरदान की। परमपिता परमात्मा ने आज आध्यात्मिक या स्पिरिचुअल ज्ञान में हमें बताया है कि कैसे हम कोई भी सिचुएशन को फुल स्टॉप लगाते हैं। फुल स्टॉप लगाना है अपने आप को, सिचुएशन को नहीं, बिकॉज़ सिचुएशन के पीछे फुल स्टॉप लगाने जाएँगे तो हम औरों को भी फुल स्टॉप लगाने के लिए कहेंगे, लेकिन खुद का फुल स्टॉप नहीं लगेगा। और वो फुल स्टॉप खुद का कौन सा नहीं लगता है? जब हम कंप्लेन करते हैं, ब्लेम करते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं, किसी को नीचा दिखाते हैं, किसी को रॉन्ग प्रूव करते हैं, वहाँ पे हमारा फुल स्टॉप नहीं लगता है फिर, और सिचुएशन और बढ़ती जाती है। तो परमात्मा कहते हैं कि किसी भी परिस्थिति में फुल स्टॉप लगाकर दुआओं का अधिकार प्राप्त करने वाले हमने सबसे बड़ी बात है आप दुआएँ कमाओगे, और तीन प्रकार की दुआएँ कमाओगे, लास्ट तक सुनना इसलिए इस वरदान को। ये कौन सी तीन प्रकार की दुआएँ जो आप कमाओगे अगर आप फुल स्टॉप लगाते हो अपने लाइफ में अपने ही सोच पर। तो कौन सी सोच, वो तो बात की बात है, लेकिन फुल स्टॉप लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि हम दुआएँ कमाएं, वो भी तीन प्रकार की। का अधिकार प्राप्त करने वाले महान आत्मा भव। तो महान आत्मा कौन है? तो परमात्मा हमें डिफाइन कर रहे हैं। महान आत्मा वो है जिसमें स्वयं को बदलने की शक्ति है। वो ये नहीं चाहता कि दूसरे बदल जाएं, परिवार वाले बदल जाएं, या ऑफिस वाले बदल जाएं, या बॉस बदल जाए, या इंसान बदल जाए, या दुनिया बदल जाए। नो, वो किसी भी सिचुएशन में रह करके अपने आप को बदल लेता है। और उसके अंदर ये विजडम होती है कि किस इंसान के साथ में कैसे बिहेव करना है और कैसे एक्ट करना है और कैसे रिएक्ट करना है। और जो किसी भी परिस्थिति में फुल स्टॉप लगाने में स्वयं को पहले ऑफर करते हैं, मुझे करना है, मुझे बदलना है, मुझे औरों के लिए वेट नहीं करना बदलना, बिकॉज और अगर दस साल बाद बदलेंगे तो आपका मूड भी दस साल बाद चेंज होगा, और तब तक आपके मूड ऑफ होने के कारण आपके अंदर बहुत सारी बीमारियां पैदा हो जाएंगी। ये प्रूव हो चुका है। साइकोसोमैटिक बीमारियां जो कि साइकोलॉजी से जागृत होती हैं, जो कि आपके हार्मोनल लेवल को ऊपर नीचे करती हैं और आपके अंदर बीमारियां पैदा करती हैं। तो हम किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते कि आप चेंज हो नहीं तो फिर मैं बीमार हो जाऊंगा, या आप चेंज हो नहीं तो मैं मानसिकता से मैं बीमार हो जाऊंगा। हमें अपने अंदर वो शक्ति पैदा करनी है, हमें अपने अंदर परिवर्तन पैदा करना है कि हमें फुल स्टॉप कैसे लगाना है, उस व्यक्ति के बारे में सोचना नहीं है, उस सिचुएशन के बारे में सोचना कैसे नहीं है। ऐसी ऑफर करने वालों को तीन प्रकार की दुआएं मिलती हैं। पहला, स्वयं को स्वयं की दुआएं अर्थात खुशी मिलती है कि भाई हाँ, मैंने उसके बारे में सोचा नहीं, उसने मेरे को क्या बोला, उससे मुझे कुछ हर्ट फील नहीं हुआ। देखो, जब तक हमारे अंदर ego नहीं होगी ना, फॉल्स ego, तब तक हमें कोई हर्ट नहीं कर सकता। जब हमारे अंदर प्योर ego होगी, जिसको कहते हैं स्पिरिचुअल ego, तब हमें कोई हर्ट नहीं कर सकता। लेकिन जब तक हम हर्ट फील कर रहे हैं, इसका इसका मतलब हमारा हमारे ही प्रति प्रेम नहीं है, हमारा हमारे ही प्रति सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। सेल्फ मतलब सोल रिस्पेक्ट, सेल्फ रिस्पेक्ट मतलब दुनियावी रिस्पेक्ट नहीं, धन दौलत लुक्स वुक्स की बात नहीं हो रही यहाँ पर। यहाँ पे बात हो रही है सेल्फ मतलब सोल, आत्मा की जो सत्य रिस्पेक्ट वो नहीं है, जो कि हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं, वो है कौन सी रिस्पेक्ट। तो जब तक हमारे अंदर अभिमान होगा तब तक हमें हर किसी की बात चुभेगी और कड़वी लगेगी। तो परमात्मा कहते हैं कि मुझे करना है, मुझे बदलना है।
तो हमें अभिमान को कम करना है ताकि हमें कोई चीज़ बुरी ना लगे। ऐसे, ऐसी ऑफ़र करने वालों को तीन प्रकार की दुआएँ मिलती हैं। पहली, स्वयं को स्वयं की दुआएँ अर्थात खुशी मिलती है। हम खुश हो जाते हैं क्योंकि हमने चलो छोड़ा, उस व्यक्ति ने जो कहा, जो बोला, उस सिचुएशन को जो उसने करा, वो चलो ठीक है, वो आप सही हो भाई, आप ही राइट हो, आप हमेशा राइट हो, मुझे छोड़ दो क्योंकि मैंने छोड़ दिया है, मैंने मान ली कि मैंने गलती कर दी, ख़त्म काम। तो चेंज हो गए। इसमें हमारी ego नहीं ख़त्म हुई, हमने अपनी ego को हील कर दिया और दूसरा व्यक्ति भी आपके सामने झुक जाएगा, वो कितना लड़ेगा आपके सामने जब आप ही पीछे हो जाओगे तो। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं स्वयं की दुआएँ अर्थात खुशी मिलती है। सेकंड, बाप द्वारा परमात्मा की दुआएँ मिलती हैं, ऊपर से देख रहे हैं वो कि ये व्यक्ति कैसे रिएक्ट कर रहा है, कैसे बिहेव कर रहा है, वो मिलती हैं। थर्ड, ब्राह्मण परिवार द्वारा, या आपका घर का परिवार हो, या आपके ऑफिस का परिवार हो, या आपके एनजीओ का परिवार हो, या आपके बिजनेस का परिवार हो, वो लोग भी आपको दुआएँ देते कि हाँ चलो इस व्यक्ति ने क्या कर दिया, ठंडक ला दी भाई, इस व्यक्ति ने जो सिचुएशन थी उसको काबू में कर लिया, इसने अपनी गलती ना होते भी मान ली और उसने सबको शांत कर दिया। ये महानता है। इसलिए अलबेलापन नहीं लाओ कि ये तो होता ही है, उसने कुछ सुनाया चार बातें, मैंने कुछ चार बातें सुनाई, ऑफिस में होता ही होता है ये, बिजनेस में होता ही होता है, कोई नई बात नहीं। नहीं, उससे हमारी फर्स्ट चीज़, हमारी खुशी खत्म हो रही है, हमारी happiness खत्म हो रही है, हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट खत्म हो रही है, हमारे अंदर सेल्फ डाउट बढ़ते जा रहा है। तो इसलिए ये एक्सेप्ट नहीं करना है कि होता ही है। फुलस्टॉप लगाकर अलबेलेपन को परिवर्तन कर अलर्ट बन जाओ कि होता ही है, चलता ही है, गाली तो करनी ही पड़ती है, गुस्सा तो करना ही पड़ता है, ऊपर नीचे बोलना ही पड़ता है, लोगों को अपनी औकात दिखानी पड़ती है, उनको अपनी जगह पर रखना ही पड़ता है। ये जो शब्द यूज़ करते हैं ना, ये शब्द हमारे ट्रिगर कर देते हैं हमारे अंदर की बुराइयों को, और हमारे अंदर खुशियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं क्योंकि हम एनर्जी जनरेट कर रहे हैं जो कि खुशियों को डिप्लीट कर देती है। तो चेंज किसको करना है? चेंज अपने आप को करना है, ना कि और किसी को, ना कि सिचुएशन को। अपने आप को चेंज किया, सिचुएशन चेंज। और इसको और गहराई से समझना चाहते हैं तो ब्रह्मा कुमारी से सेवन डेज कोर्स करिए, उसमें इसके बारे में और गहराई से समझिए। इसके साथ ओम शांति।